नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, Hp lt commission के अंतर्गत पूछे जाने वाले पाश्चात्य काव्यशास्त्र के जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं या महत्वपूर्ण जो टॉपिक्स हैं उनके बारे में हम discuss कर रहे हैं। और इससे पहले हमने पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत जो नई समीक्षा है वहाँ से जो प्रमुख चीज़ें थी वो हमने कर ली हैं पीछे वाले लेक्चर में। अगर आपने अभी तक वो वाला लेक्चर नहीं देखा है दोस्तों तो आप प्लेलिस्ट में जाकर Hp lt commission के नाम से हमारा प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर जाके चेक कर सकते हैं। तो आज हम इसके अंतर्गत पढ़ेंगे देखिए पाश्चात्य काव्यशास्त्र, उसके विभिन्न वाद, उनके प्रवर्तक और समर्थक। तो बहुत सारे प्रश्न जो है पाश्चात्य काव्यशास्त्र से पूछे जाते हैं परीक्षा में, चाहे आपकी LT commission की परीक्षा हो या फिर नेट हो या फिर Set हो या फिर आपका अन्य जो PGT का एग्ज़ाम हो हिंदी से रिलेटेड, वहाँ पर पाश्चात्य काव्यशास्त्र से प्रश्न अक्सर पूछ लिए जाते हैं। तो इसके अंतर्गत बहुत सारे वाद हैं देखिए, जैसे Vikhandanvaad हो गया, जैसे आपका Uttaradhuniktavaad हो गया, Sanrachnavad हो गया, मार्क्सवाद हो गया या फिर मनोविश्लेषणवाद और न जाने क्या क्या। तो उन सब वादों के बारे में और कौन कौन से उनके समर्थक हैं, कौन कौन से उनके विचारक हैं और किन्होंने उस विचार का प्रवर्तन किया, ये सारी चीज़ें हम आज इस वीडियो में discuss करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम Sanrachnavad के बारे में पढ़ेंगे। तो Sanrachnavaad ke pravartak जो स्विस के भाषा वैज्ञानिक फर्दिनांद द सस्यूर, ये अठारह सौ सत्तावन और उन्नीस सौ तेरह के बीच में थे, इनको क्या माना जाता है? Sanrachnavad का प्रवर्तक माना जाता है। तो देखिए, जितना भी आपका साहित्यशास्त्र या पाश्चात्य जो काव्यशास्त्र है वहाँ से जो प्रश्न पूछे जाते हैं, या तो सिंपली उनकी रचनाएं पूछी जाती हैं या उनकी रचनाओं में जो प्रमुख चीज़ है उसके बारे में पूछा जाता है। तो यहाँ पर अगर Sanrachnavad की बात करें हम, तो यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना यही है कि इसके प्रवर्तक कौन हैं। तो वो चीज़ आपने याद रखनी है कि इसके जो प्रवर्तक हैं देखिए, ये हैं आपके फर्दिनांद द सस्यूर। क्लियर है? तो दो चीज़ें यहाँ से आपने याद रखनी है, आपका फर्दिनांद द सस्यूर और ये कहाँ के थे? स्विस के, है ना। तो ये दो चीज़ें क्या हैं, बहुत महत्वपूर्ण हैं, यही चीज़ें एग्जाम में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट है देखिए, इन्होंने उन्नीस सौ पंद्रह में प्रकाशित अपनी पुस्तक सामान्य भाषिकी का पाठ्यक्रम में भाषा का एक सिद्धांत प्रस्तुत किया है। तो दूसरी चीज़ देखिए, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ से ये बनती है कि जो फर्दिनांद द सस्यूर थे उनकी पुस्तक का नाम क्या था। तो इनकी जो पुस्तक का नाम है देखिए, सामान्य भाषिकी का पाठ्यक्रम। इसका अंग्रेजी जो रूपांतरण है देखिए वो है कोर्स इन जनरल लिंग्विस्टिक्स। तो हो सकता है इस तरीके से भी आपको रचना दे दी जाए कि कोर्स इन जनरल लिंग्विस्टिक्स नामक पुस्तक किसकी है, तो ये आपके फर्दिनांद द सस्यूर की है। और इसी का जो हिंदी रूपांतरण है देखिए वो ये है सामान्य भाषिकी का पाठ्यक्रम।
यहाँ तक, ठीक है। यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा क्लोज हो जाना चाहिए था, जो सिंगल यहाँ पर जो नहीं लगाया है, है ना, वहाँ आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये क्या है, ये दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ है कि इनकी पुस्तक और कब प्रकाशित हुई, देखिए 1915 में। तो इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी आपने रखनी है। नेक्स्ट है देखिए, सस्यूर ने भाषा के तीन रूप स्वीकार किए हैं। तो देखिए ये वाला प्रश्न जो पिछली बार भी परीक्षा में पूछा गया था कि किसने जो आपके भाषा के तीन रूप स्वीकार किए हैं और कौन-कौन से हैं, देखिए वो व्यक्तिक, सामाजिक और सामान्य, ठीक है ना। तो ये तीन चीज़ें किसने मानी है महत्वपूर्ण, ये मानी है आपके जो फर्दिनांद द सस्यूर हैं उन्होंने, ठीक है। तो यहाँ से जो है प्रश्न बनने की संभावना बनती है इस तरीके से, और ये प्रश्न पिछली बारी पूछा गया था। नेक्स्ट देखिए, संरचनावाद के अनुसार साहित्य क्या है, शाब्दिक संरचना है। तो ये चीज़ इसलिए यहाँ पर रख दी गई है क्योंकि कई बार इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि किन्होंने ये माना है कि साहित्य जो है शाब्दिक संरचना है, तो वो संरचनावादी हो सकता है, Uttaradhuniktavaad हो सकता है, Vikhandanvaad हो सकता है, आपको दे दिया जाए उसमें, लेकिन आपने वहाँ पर क्या चीज़ सही करनी है, जो आपका संरचनावादी हैं उन्होंने इस चीज़ को कहा है, ठीक है। तो यही चीज़ क्या है इसमें महत्वपूर्ण है। उसके बाद देखिए, वस्तुतः प्रत्येक वस्तु कई घटक तत्वों के संश्लेष से निर्मित होती है। ये घटक एक ओर परस्पर संबद्ध होते हैं और दूसरी ओर पूर्ण निर्मित के साथ उनका संतुलित संश्लेष होता है। साहित्य शाब्दिक संश्लेष है। तो देखिए साहित्य के संदर्भ में ये क्या कहते हैं कि शब्दों का संश्लेष मतलब शब्दों का मिश्रण है ये, है ना। साहित्य क्या है, वो शाब्दिक संरचना ही है। प्रत्येक वस्तु जैसे अलग-अलग घटकों से बनकर बनती है, वैसे ही आपका साहित्य भी क्या है, शब्दों के संश्लेषण से बनता है या शब्दों के मिश्रण से बनता है, ये कहते हैं आपके जो संरचनावादी है। नेक्स्ट देखिए, संरचनावाद के व्याख्याकार रोलां बर्थ है। तो ये चीज़ भी बहुत महत्वपूर्ण है कि जो संरचनावाद है उसके व्याख्याकार कौन माने जाते हैं, रोलां बर्थ। और रोलां बर्थ आपके किसके अंतर्गत आएंगे, ये आपके जो Uttaradhuniktavaad में भी इनको बाद में माना जाता है, ठीक है। तो ये जो सारे वाद हैं ये आपके उसके बाद ही एक तरीके से आपके हम देखते हैं 1900 से बाद की ही सारी चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। तो इन्होंने अपनी पुस्तक द फैशन सिस्टम, तो देखिए रोला बर्थ, रोला बर्थ की जो पुस्तक है वो है द फैशन सिस्टम नामक पुस्तक में किसकी व्याख्या की है, संरचनावाद की व्याख्या की है। तो हो सकता है प्रश्न इस तरीके से पूछा जाए कि संरचनावाद की व्याख्या रोलां बर्थ ने अपनी किस पुस्तक में की है, तो वो है द फैशन सिस्टम में। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, रोलां बर्थ मानते हैं कि साहित्य निर्माण में पांच नियम काम करते हैं। तो देखिए एक महत्वपूर्ण बिंदु ये भी है कि रोलां बर्थ जो है ये साहित्य निर्माण में कितने नियम काम करते हैं, इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये है पांच नियम, कौन कौन से देखिए, व्याख्या है, चिन्ह संहिता है, प्रतीकात्मकता है और क्रिया व्यापार संहिता और सांस्कृतिकता। तो ये चार पांच चीज़ें ये क्या मानते हैं कि ये आपका साहित्य बनाती हैं, है ना।
तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। संरचनावाद को मार्क्सवादी परंपरा में स्थान देने का श्रेय लुई अल्थ्यूसर को जाता है। तो ये चीज़ भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, कि संरचनावाद को मार्क्सवादी परंपरा में स्थान देने का श्रेय किस किसको जाता है, ये जाता है आपका लुई अल्थ्यूसर को, ठीक है। क्लियर हो गया। तो ये था पूरा का पूरा हमारा संरचनावाद कि संरचनावाद का प्रवर्तक कौन है और किन किस व्यक्ति ने इसकी व्याख्या की और किसने मार्क्सवादी परंपरा में इनको स्थान दिया, ये चीज़ें हैं। और जो सस्यूर हैं वो कितनी चीज़ों को मानते हैं आपकी काव्य भाषा के रूप में, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे आपका जो उत्तर संरचनावाद है उसके बारे में। तो देखिए, पहले हमने संरचनावाद पढ़ा, तो उत्तर संरचनावाद मतलब संरचनावाद का ही जो बाद का जो टाइम है वही क्या आपका उत्तर संरचनावाद है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, उत्तर संरचनावाद 1980 के आसपास अस्तित्व में आया। 1980 मतलब आपका जो 20वीं शताब्दी के आठवें दशक के आसपास है ना, जो 20वीं शताब्दी का आठवां दशक था, वहाँ पर क्या हुआ, आपका उत्तर संरचनावाद जो है वो अस्तित्व में आया और इसे संरचनावाद का अगला चरण माना जाता है। ये चीज़ मैंने आपको पहले भी बता दी कि उत्तर जब लग गया तो मतलब है कि संरचनावाद के बाद का ही है, ठीक है ना। परंतु उत्तराधुनिकता का प्रारंभ जाक देरिदा के विखंडन या विरचना की अवधारणा से हुआ है। लेकिन देखिए क्या चीज़ बोल रहे हैं ये कि जो आपका उत्तराधुनिकता है उसका प्रारंभ किसका हुआ, जो जाक देरिदा थे, विखंडनवादी जो हैं, है ना, Vikhandanvaad के जो प्रवर्तक भी इनको माना जाता है, तो उनकी जो विखंडन की अवधारणा है वहाँ से मानते हैं कि उत्तराधुनिकतावाद का जो है एक तरीके से प्रारंभ हुआ है। अब देखिए, जैसे हम संरचनावाद के बारे में पढ़ रहे थे वैसे ही उत्तर संरचनावादी क्या मानते हैं, ये मानते हैं कि इस भाषिक सिद्धांत पर आधारित है ये उत्तर संरचनावाद कि भाषा बाह्य जगत से संदर्भित नहीं होती है। इनका मानना क्या है कि जो भाषा है तो वो बाहरी दुनिया से क्या है, संबंधित या संदर्भित नहीं होती, वह स्वायत्त है, अपने आप क्या है वो स्वतंत्र है एक तरीके से। भाषा के बाहर कोई यथार्थ नहीं है, जिसे यथार्थ जगत कहा जाता है वह वस्तुतः भाषा के द्वारा ही निर्मित है, ठीक है। तो ये चीज़ कौन कहते हैं, ये उत्तर संरचनावादी मानते हैं, ठीक है। उत्तर संरचनावाद में सारा बल किस पर दिया जाता है, पाठ पर दिया जाता है। जबकि आप देखेंगे जो आपका रूपवाद है वहाँ पर वो किस पर सारा का सारा बल देते हैं, देखिए वो देते हैं आपका जो ये भाषा पर बल देते हैं, ठीक है। लेकिन जो उत्तर संरचनावादी है ये सारा बल पाठ पर देते हैं। तो ये चीज़ क्या है, ये आपने याद रखनी है, है ना। देखिए पाठ पर इनका बल देने से क्या मतलब है, ये कहते हैं कि जो साहित्यिक कृति है उसका पाठ ही सब कुछ है, है ना, पाठ के बाहर कुछ भी नहीं है और पाठ का कोई अर्थ भी स्थिर नहीं है। जिस प्रकार जैसे देखिए आगे कहते हैं कि शब्द और उसका अर्थ परस्पर एक नहीं होते। ये कौन मानते हैं? ये मानते हैं आपके उत्तर संरचनावादी, है ना, कि जो शब्द हैं और उसका जो अर्थ है वो सदैव एक सा नहीं रहता। जैसे हम कल भी पढ़ रहे थे नई समीक्षा के अंतर्गत कि अब ये हमारे ऊपर डिपेंड करेगा कि हम जो चीज़ कह रहे हैं दूसरा व्यक्ति उसको किस तरीके से लेता है। तो इसीलिए ये भी इस चीज़ को मानते हैं कि शब्द और जो उसका अर्थ है वो भिन्न है, परस्पर वो एक नहीं हो सकते। प्रत्येक जो शब्द है अपने अर्थ के लिए क्या है, दूसरे शब्दों पर निर्भर है, है ना। तो ये चीज़ कौन मानते हैं आपके उत्तर संरचनावादी। और साथ ही साथ ये कहते हैं कि शब्दों की जो अपने अर्थ के लिए पारस्परिक निर्भरता की जो श्रृंखला है वो क्या है, वो अनंत है। तो ये चीज़ भी उत्तर संरचनावादी मानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट ये कहते हैं कि उत्तर संरचनावाद को विकसित करने वाले जो विचारक कौन-कौन से हैं ये अब देख लेते हैं। देखिए इसमें आते हैं आपके जो प्रमुख हैं रोला बर्थ, माइकल फूको। ये नाम आपने बहुत गहराई से और बहुत बारीकी से देखने हैं क्योंकि इन नामों के बारे में ही प्रश्न बनते हैं कि ये किस के अंतर्गत आते हैं, आपके उत्तर संरचनावादी या फिर आपके जो उससे पहले के हैं या फिर विखंडनवादी हैं या फिर अन्य हैं। तो ये आपको याद होने चाहिए। देखिए Roland Barthes, Michel Foucault, Claude Levi Strauss, Jacques Lacan, और कई बार इनका जो नाम है देखिए ये लकन है ना, जायकस लकन के नाम से भी इनको लिखा जाता है, लुई अल्थ्यूसर और जूलिया क्रिस्टीवा एटसेट्रा। तो इन सब लोगों ने क्या है, उत्तर संरचनावाद को विकसित करने में योगदान दिया है। तो ये चीज़ भी हमें थोड़ी सी पता होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए रोला बर्थ जो इनमें से प्रमुख हैं वो क्या कहते हैं, इन्होंने पाठ के दो प्रकार माने हैं। देखिए कितने प्रकार मानते हैं ये पाठ के दो प्रकार, एक लेखकीय पाठ और दूसरा आपका पाठकीय पाठ। लेखकीय पाठ मतलब सृजनशीलता का परिणाम, मतलब जो हम लिखते हैं, है ना, उसको कहते हैं ये लेखकीय पाठ। ये किसका परिणाम है, सृजनशीलता का परिणाम है। जो आपका पाठकीय पाठ है वो आपका क्या है, आत्मसात एक तरीके से आप उस चीज़ को कैसे करते हैं। तो ये दो तरीके माने हैं। जैसे हमने पहले बोला था कि जो आपके उत्तर संरचनावादी है वो पाठ पर बल देते हैं और आपके जो रूपवादी हैं वो आपके भाषा पर बल देते हैं। और इसी के अंतर्गत जो रोला बर्थ है वो पाठ को कितने भागों में बांटते हैं, दो भागों में, लेखकीय और पाठकीय भागों में, ठीक है। नेक्स्ट आता है देखिए संरचनावादी भाषिकी की प्रसिद्ध उक्ति। तो देखिए इनकी जो प्रसिद्ध उक्ति है देखिए ये क्या है, भाषा बोलती है मनुष्य नहीं। लेकिन इनकी उक्ति देखिए क्या है, ये कहते हैं कि जो भाषा बोलती है मनुष्य नहीं बोलता, ठीक है। ये किसके संदर्भ में है, इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। तो ये आपका जो उत्तर संरचनावादी हैं उनकी। ठीक है, Language स्पीक्स नॉट मैन, इसी के चलते रोला बर्थ ने लेखक की मृत्यु की घोषणा की है। तो ये चीज़ भी बहुत महत्वपूर्ण है कि मृत्यु की, लेखक की मृत्यु की घोषणा किसने की थी, ये की थी आपकी जो रोला बर्थ हैं उन्होंने। ये हम जब हम उत्तराधुनिकता के बारे में पढ़ेंगे वहाँ पर भी ये पंक्ति एक बार फिर से या फिर ये विचार एक बार फिर से आएगा कि ये किसने कहा है, वहाँ पर हम इसको देखेंगे। नेक्स्ट है देखिए उसके बाद Vikhandanvaad. इससे पहले हम उत्तर संरचनावाद कर गए, अब Vikhandanvaad देखिए, यह उत्तर संरचनावाद का ही एक अंग है। तो सारे के सारे जो ये वाद आ रहे हैं देखिए अपने आप में एक दूसरे से क्या है, मिलते जुलते हैं, है ना। ठीक वैसे ही जो Vikhandanvaad है वो किससे है, उत्तर संरचनावाद का ही एक अंग है। लेकिन देरिदा की प्रखर प्रतिभा और प्रतिभा के कारण इसकी विवेचना अलग से की जाती है। ठीक है, ये कहते हैं कि वैसे तो ये एक ही चीज़ है, लेकिन जो जाक देरिदा थी उनकी प्रतिभाशाली होने के कारण इन्होंने एक अलग तरीके से उसको जो है Vikhandanvaad के रूप में जाना जाता है इस चीज़ को। उन्नीस सौ सड़सठ में देरिदा की तीन पुस्तकें एक साथ प्रकाशित हुईं और विखंडन न सिर्फ फ्रांस में बल्कि अमेरिका में भी चर्चा का विषय बन गया। ठीक है ना। तो देखिए 1967 के आसपास ही आपका जो जाक देरिदा थी उनकी जो तीन प्रमुख पुस्तकें हैं वो कौन-कौन सी हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर आपको नहीं मालूम तो आप जो आगे वाले वाली वीडियो है उसमें मैं आपको बता दूंगा कि वो कौन-कौन सी हैं। यहाँ पर सिर्फ एक प्रश्न मैं आपके लिए ये छोड़ रहा हूँ कि जाक देरिदा की जो तीन पुस्तकें हैं उसके नाम आपने बताने हैं, है ना। और नेक्स्ट है देखिए, अमेरिका में Vikhandanvaad को लोकप्रिय बनाया येल विश्वविद्यालय के साहित्य आलोचकों ने। तो ये चीज़ भी देखिए बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि अमेरिका में Vikhandanvaad को लोकप्रिय किसने बनाया, तो ये है आपके देखिए येल विश्वविद्यालय के आलोचकों ने, है ना, जो साहित्य आलोचक थे उन्होंने। इसको भी आप अंडरलाइन कर सकते हैं, आप लिख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके आप पूरा इसको उतार सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, Vikhandanvaad के जो प्रमुख विचारक कौन-कौन से रहे हैं। तो Vikhandanvaad के जो प्रमुख विचारक हैं देखिए वो हैं पॉल दी मान, सबसे महत्वपूर्ण नाम है ये, इसको आप स्किप मत कीजिएगा क्योंकि कई बार परीक्षा में ये पूछा गया है कि पॉल दी मान जो किसके प्रचारक हैं या प्रबल समर्थक हैं, तो ये है आपके Vikhandanvaad के। ठीक है, Jeffrey Hartman, J Hills Miller, Harold Bloom, Barbara Johnson, तो ये हैं जो जॉक देरिदा के बाद किसको मानते हैं, Vikhandanvaad को मानते हैं। और जो जाक देरिदा है देखिए वो कहाँ के थे, ये अल्जीरिया के थे, है ना, और इनके गुरु का नाम था फूको अल्थ्यूसर। ठीक है, और इनकी जो पुस्तकें हैं वो आप मुझे ज़रूर बता दीजिएगा, जो तीन हैं ये मैंने आपके लिए प्रश्न छोड़ा है। अगला है देखिए उत्तर आधुनिकतावाद, तो जो आखिरी है Uttaradhuniktavaad जो प्रमुख है, हालांकि इसके बाद और भी वाद हैं वो भी हम हल्का हल्का उनको देख लेंगे।
देखिए, बीसवीं शताब्दी के अंतिम दशक में ये प्रचलित हुआ Uttaradhuniktavaad. हालांकि पहले से इसको मानते हैं कि ये पहले से, लेकिन बीसवीं शताब्दी के अंतिम दशक से ही जो Uttaradhuniktavaad को प्रमुखता से जाना जाने लगा है। ठीक है, जैसे आधुनिकतावाद पूंजीवादी व्यवस्था की उपज था, वैसे ही जो आपका Uttaradhuniktavaad है ये क्या है? ये उत्तर पूंजीवादी व्यवस्था की उपज है। तो यहाँ से भी प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि जो Uttaradhuniktavaad है वो किसकी उपज है। विकल्प होंगे आपको पूंजीवाद, समाजवाद या उत्तर पूंजीवाद या फिर अलग। ठीक है, तो आपका उत्तर होगा उत्तर पूंजीवादी व्यवस्था की उपज है आपका क्या? आधुनिकतावाद, उत्तराधुनिकतावाद। ठीक है, तो ये चीज़ भी जरूरी है। नेक्स्ट है देखिए, सच्चे अर्थों में जो आपका Uttaradhuniktavaad है उसका जनक किसे माना जाता है? तो ये है जया फ्रांकोइस ल्योतार। ठीक है, ये नाम आपने याद रखना है। ठीक है, जया फ्रांकोइस ल्योतार। तो सच्चे अर्थ में क्या माना जाता है? इनको ही माना जाता है Uttaradhuniktavaad का जनक। क्लियर है। नेक्स्ट आते हैं देखिए आपके जो मैंने पहले भी कहा था कि Uttaradhuniktavaad की जो प्रमुख घोषणाएं या प्रमुख धारणाएं हैं वो कौन-कौन सी हैं, तो ये निम्नलिखित हैं। देखिए सबसे पहले इसमें आता है आपका जो घोषणा कर, करता एक साइड लिख दिए हैं, दूसरी तरफ जो है उन्होंने घोषणा क्या की है। तो ये मानते हैं देखिए आपके जो डैनियल बेल हैं ये मानते हैं विचारधारा का अंत, जबकि जैक दरीदा मानते हैं मनुष्य की मृत्यु, रोलां बर्थ लेखक की मृत्यु, लॉइन ट्रेलिंग लेखक का अंत, एडमंड विल्सन परंपरागत शैलियों की मरती हुई विधाएं और इलियट कहते हैं उपन्यास का अंत। तो ये प्रमुख घोषणाएं हैं जो उत्तराधुनिकतावादी करते हैं। ठीक है, महत्वपूर्ण है ये, इनसे भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है, तो आप एक बार इनको भी अच्छे से याद करके परीक्षा से पहले जरूर जाना। नेक्स्ट आता है आपके जो अन्य वाद बचते हैं उनको हम देख लेते हैं कि कौन उनके प्रचारक हैं और कौन उनके प्रवर्तक हैं, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी देख लेते हैं। सबसे पहले आ देखिए अस्तित्ववाद। तो अस्तित्ववाद के जो प्रबल प्रवर्तक हैं सबसे पहले तो वही चीज़ है, वो है सोरेन कीर्केगार्ड। कई बार ये परीक्षा में पूछा गया है ये प्रश्न भी, तो इसको एक बार आपने देख लेना है कि सोरेन कीर्केगार्ड कौन थे और इन्होंने अस्तित्ववाद का क्या है प्रवर्तन किया है। फिर अस्तित्ववादी जो प्रमुख हैं देखिए वो हैं Nietzsche, Karl Jaspers, Martin Heidegger, Gabriel Marcel, Jean Paul Sartre, Albert Camus. तो इनमें से जो तो महत्वपूर्ण नाम है देखिए किसके बाद, कीर्केगार्ड के बाद, वो हैं ज्यां पाल सार्त्र और अल्बर्ट कामू। इन तीन व्यक्ति जो ये नाम मैंने आपको बताए हैं इनसे प्रश्न पूछा जाता है कि इनका संबंध किससे है, तो ये हैं आपके अस्तित्ववादी। क्लियर है। यहाँ पर मैं आपको विस्तार से इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि परीक्षा में सिर्फ इतना ही सीमित सा इन, इनके बारे में पूछा जाता है।
क्लियर है? नेक्स्ट है देखिए मार्क्सवाद। तो मार्क्सवाद के जो प्रवर्तक हैं ये हम सब जानते हैं कि मार्क्स के नाम से ही है, जो कार्ल मार्क्स हैं, और इनके जो मित्र थे फ्रेडरिक एंगेल्स, ठीक है, इन्होंने क्या किया है, मार्क्सवाद का प्रवर्तन किया है। और मार्क्सवाद में जो है तीन अनिवार्य जो इसके घटक हैं वो कौन-कौन से हैं वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण है और परीक्षा में ये पूछे भी जाते हैं। तो इनके जो तीन घटक हैं वो भी आप बता सकते हैं। अब जो अन्य जो मार्क्सवादी समीक्षक हैं देखिए वो कौन-कौन से हैं, इसमें आते हैं आपके Lukacs, Lenin, Mao Tse Tung, Gramsci, Caudwell, George Thomson, Ernst Fischer, Brecht, Bloch, Benjamin Goldman, Adorno इत्यादि। तो ये सब के सब क्या हैं, ये मार्क्सवादी आलोचक हैं, ठीक है ना। तो इनसे रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है। नेक्स्ट है आपका मनोविश्लेषणवाद। तो इसके जो प्रवर्तक हैं देखिए वो हैं सिगमंड फ्राइड, और इसके जो शिष्य हुए आगे Alfred Jung, sorry Alfred Adler और युंग। तो युंग का जो पूरा नाम है देखिए, इनका जो पूरा नाम था कार्ल वास्तव युंग, ठीक है। फ्राइड पहले ऊपर मैंने लिख दिया है, इसका पूरा नाम था सिगमंड फ्राइड, है ना। तो ये आपके मनोविश्लेषणवादी रहे हैं। और मनोविश्लेषणवादी जो कहते हैं देखिए, इनके जो प्रमुख शब्द हैं जो मनोविश्लेषणवाद में प्रयुक्त होते हैं वो हैं आपके उपहम, जिसको कहते हैं आईडी, इड, है ना। उसके बाद अहम, ईगो, परा अहम, और आपका जिसको सुपर ईगो कहते हैं, और आखिरी आता है आपका जिसको कहते हैं लिबिडो, ठीक है, चेतना मतलब, ठीक है। तो ये तीन चार जो शब्द हैं ये किसमें हैं, प्रमुख प्रमुखता से माने जाते हैं ये मनोविश्लेषणवाद में। कई बार इनसे भी प्रश्न पूछा जाता है, तो ये भी आपको याद होनी चाहिए ये चीज़ें। तो ये थे जो प्रमुख वाद हैं। इसके अलावा जैसे मैंने आपको रूपवाद के बारे में पहले बता दिया कि रूपवाद भी इसके अंतर्गत आता है, वो पूरा का पूरा बल किस पे देते हैं, भाषा पे देते हैं, है ना। फिर आपका प्रतीकवाद है, कलावाद है, वो भी थोड़ी-थोड़ी चीज़ें हैं। अगर आपको उसके बारे में कहीं से भी जानकारी मिलती है तो आप उनको भी थोड़ा सा पढ़ के जाएं कि कौन उसके विचारक हैं, किस ने वो चलाए थे, तो वो भी आपके लिए क्या होगा, ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।